दोस्तों excel के इस अमेजिंग एंड पावरफुल वीडियो में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे ऑटोमेटिक आईडी कार्ड जनरेट करना। कहने का मतलब अगर आपके पास excel में एम्प्लॉयज का डेटा है, स्टूडेंट्स का डेटा है और उस डेटा के थ्रू आपको मल्टीपल आईडी कार्ड जनरेट करने हैं या फिर मान लो मल्टीपल आपको सर्टिफिकेट जनरेट करना है, लेटर हेड जनरेट करना है, कोई भी फॉर्मेट एक ही बार में number of employees, number of students के लिए जनरेट करना है, तो वो चीज आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से कर पाओगे। क्योंकि आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हमारा excel पे जो डेटा अवेलेबल है उस डेटा के थ्रू एक ही बार में हम मल्टीपल एम्प्लॉयज के लिए मल्टीपल आईडी कार्ड्स जनरेट कर पाएंगे, वो भी बड़ी आसानी से। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि जाहिर सी बात है वीडियो का टॉपिक बड़ा है, इसलिए वीडियो की लेंथ भी थोड़ी सी बड़ी है। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे इससे पहले कि हम आगे बढ़े हम पहले एक टर्म को समझ लेते हैं। देखो यहाँ पे हमें दो चीजें करनी है, एक है हमें आईडी कार्ड का फॉर्मेट बनाना है और दूसरा उस आईडी कार्ड में जो डेटा जाएगा वो डेटा हमें excel पे प्रिपेयर करना है। तो हमारे पास क्या है, दो चीजें हैं, एक हमारा डेटा जो कि excel पे हमें क्रिएट करना है और एक हमारा फॉर्मेट जो कि हमें एमएस वर्ड पे क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, हम अपना डेटा क्रिएट कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमारा ज्यादा टाइम बर्बाद ना हो इसलिए मैंने पहले से जो हमारा स्ट्रक्चर है और डेटा है वो जो नॉर्मली सिर्फ टाइप करना है वो मैंने यहाँ पे पुट ऑन कर दिया है। जैसे इसमें हमने क्या क्या चीजें रखी हैं, एक है एम्प्लॉय कोड, दूसरा है नेम, तीसरा है डेजिग्नेशन और चौथा है डेट ऑफ ज्वाइनिंग। तो यहाँ पे चार चीजें तो हम पुट ऑन कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट टर्म के जो कि है इमेजेस। तो मैं यहाँ पे एक सेक्शन बना देता हूँ इमेजेस का। अब यहाँ पे देखो एक टर्म को समझो आप, बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पे हम जो प्रॉपर इमेज है वो हम इंसर्ट नहीं कर सकते। अगर हम वो करते हैं तो हम उसे एमएस वर्ड में कॉल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये जितना भी डेटा आप देख रहे हो ये सेल वैल्यू है, मतलब ये जो टेक्स्ट है या डिजिट है ये क्या है, ये एक सेल के अंदर आ रहा है। लेकिन जब आप एक इमेज लेते हो तो वो एज एन ऑब्जेक्ट ट्रीट होता है, तो ऑब्जेक्ट को हम प्रॉपर लिंकिंग में यूज नहीं कर पाते। अब इसके लिए हमें करना क्या है, इसके लिए हमें उस इमेज का लिंक यहाँ पे पुट ऑन करना पड़ेगा ताकि इस लिंक को हम एमएस वर्ड में कनेक्ट कर देंगे। तो देखो करना क्या है हमें यहाँ पे, सिंपल यहाँ पे आते हैं इमेजेस वाले सेक्शन में और आपको पता है कि किसी भी फाइल या ऑब्जेक्ट को कॉल करने के लिए हम यूज करते हैं हाइपरलिंक का, राइट। तो यहाँ पे चलते हैं इंसर्ट में और आपको ऑप्शन मिल जाता है हाइपरलिंक का। आप इस पे क्लिक करो, क्लिक करने के बाद जहां पे भी आपने इमेज रखी है, जैसे कि मैंने इमेजेस कहाँ पे रखी है तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैंने इमेज रखी है लोकल डिस्क एफ में, तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखो इमेजेस का एक फोल्डर मैंने क्रिएट किया हुआ है और जितने भी नाम यहाँ पे आप देख रहे हो, राजेश, महेश, सुरेश, हर्ष वगैरह जो भी है, तो उन सब का मैंने यहाँ पे इमेजेस का एक डेटा क्रिएट किया हुआ है। तो सबसे पहले मुझे राजेश चाहिए तो मैं राजेश को सेलेक्ट करूंगा और मैं ओके करूंगा। और ओके करने के बाद आप जरा इस सेक्शन पे गौर करो। सबसे पहले क्या बता रहा है कि आपके डिस्क एफ, एफ में एक फोल्डर है इमेजेस का और उस इमेज के फोल्डर में एक फाइल है राजेश जिसका एक्सटेंशन है डॉट पीएनजी। ध्यान रहे जब भी आप कोई फाइल इंसर्ट करोगे, क्योंकि ये सबके साथ हो सकता है ये प्रॉब्लम आए, मैक्सिमम लोग के साथ आता है और बाद में वो लोग परेशान होते हैं। अगर आप कभी भी फ़ाइल अटैच करोगे, कई बार क्या होता है कि जैसे मैं अभी यहाँ पे कंट्रोल के कर रहा हूँ मतलब हाइपरलिंक कर रहा हूँ तो सीधा सीधा यहाँ पे लोकल डिस्क एफ़ ही खुली है, मैं बार बार यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं यहाँ से कोई फ़ाइल सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे ये जो ड्राइव का लोकेशन दे रहा है, वो नहीं देता। कुल मिला के जो लोकल डिस्क एफ़ है, लोकल डिस्क सी है या डी है, वो मेंशन नहीं होता, जिसकी वजह से आपकी इमेज लिंक नहीं हो पाती। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि अगर आपको एरर मिलता है तो इसका मतलब ये है कि आपने यहाँ पे लोकल डिस्क डी या ई जो भी है, वो आपका मेंशन नहीं है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। इतना टर्म क्लियर अब ऐसे ही कर करके हमारे जितने भी इमेजेस हैं, उनको हम एड ऑन कर लेंगे। तो शॉर्टकट क्या है हाइपरलिंक का? कंट्रोल प्लस के मैंने किया। और करने के बाद यहाँ पे सिंपल हम जाते हैं, दोबारा से लोकल डिस्क एफ़ में जाएँगे। और जाने के बाद इमेजेस वाले फोल्डर में गए। ये नाम है महेश का तो मैं यहाँ पे महेश को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसी तरीके से जितने भी यहाँ पे इमेजेस हैं, उन सबको हम एड ऑन करेंगे एक एक करके। तो अब आप नॉर्मल देखो, हमने सारी जो इमेजेस है, उनका एक लिंक यहाँ पे एड ऑन कर दिया। सिंपल क्या किया हाइपर लिंक में गए, जहाँ पे भी आपने इमेज रखी है, वहाँ से उसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे उसका लिंक हमने इंसर्ट कर दिया। अब, अभी इसमें एक और काम करना है, वो क्या है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हो, ये सिंगल स्लैश आ रहा है राइट तो हमको इसे डबल स्लैश में कन्वर्ट करना है। तो अगर आप एक एक करके करोगे, काफ़ी टाइम लगेगा तो हम इसे क्या करते हैं, पूरे को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको रिप्लेस ऑप्शन यूज़ करना है, जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल एच हमने ये किया। और यहाँ पे देखो मैंने फाइंड व्हाट में लिखा है सिंगल स्लैश और यहाँ पे रिप्लेस विद डबल स्लैश और एक ही बार मैं करूँगा रिप्लेस ऑल सारे के सारे जो सिंगल स्लैश हैं, वो आप देखोगे डबल स्लैश में कन्वर्ट हो जाएँगे, जो कि नॉर्मली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सेव कर देता हूँ तो मैं यहाँ पे F12 करता हूँ और मैं लोकल डिस्क एफ़ में ही सेव कर लेता हूँ, इसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो। हम इसे सेव कर लेते हैं माई डेटा वन के नाम से, ठीक है, हमने ये लिखा और हमने सेव कर दिया। तो यहाँ पे जो हमारा पहला काम था कि जितने भी एम्प्लॉयज़ का हमें आईडी कार्ड जनरेट करना है, उन सबका डेटा रेडी करना। तो कंप्लीट डेटा जो जो हमें यूज़ करना है आईडी कार्ड में, वो हमने यहाँ पे रेडी कर लिया। अब चलेंगे एमएस वर्ड पे, जहाँ पे हम एक फॉर्मेट क्रिएट करेंगे और उसी फॉर्मेट को मल्टीपल यूज़ में करके सबके लिए एक ही बार में आईडी कार्ड जनरेट करेंगे। अब सिंपली आ गए हम यहाँ पे एमएस वर्ड में और यहाँ पे आपकी जो मार्जिन होती है पेज की, वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ली हुई होती है, जो कि आप देख पा रहे हो। तो सबसे पहले हम इस मार्जिन को एडजस्ट करेंगे। हम लेआउट में जाएँगे, मार्जिन में जाएँगे और कस्टम मार्जिन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखो यहाँ पे टॉप से वन है, बॉटम से ये है, तो हम क्या करते हैं, सिंपली इसको कर देते हैं 0.3, बॉटम भी कर दिया 0.3, लेफ़्ट भी 0.3 और राइट भी 0.3। ये करने से जो ये आपका मार्जिन है ये प्रॉपर सेट हो जाएगा और आपको मैक्सिमम जगह मिल जाएगा यहाँ पे नौ आईडी कार्ड एक पेज पे प्रिंट करने के लिए। अब आईडी कार्ड प्रिंट करने के लिए जो हमें एक फॉर्मेट को फॉलो करना होता है वो है टेबल, क्योंकि टेबल में जो हम फॉर्मूलाज वगैरह ऐड करेंगे वो उसमें प्रॉपर तरीके से पॉसिबल हो जाता है। तो हम यहाँ टेबल में जाते हैं और हमें एक बार में नौ आईडी कार्ड चाहिए, तो हम यहाँ पे डायमेंशन ले लेते हैं नौ का। नौ सेल हमने ले लिए यहाँ पे, ये एक सेल है, दूसरा ये है। पूरे टेबल को सिलेक्ट करो और यहाँ पे आपको जाना है सिंपल लेआउट वाले ऑप्शन में और इसकी हाइट क्या रखें, तो हाइट हमने रख लिया थ्री।
और इसकी विड्थ हमें क्या रखनी है, तो विड्थ मैं यहाँ पे रख लेता हूँ 2.4, ठीक है। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट आप उसके हिसाब से रख सकते हो। फिलहाल हम इसके रख लेते हैं 2.4। ये किया, करने के बाद एंटर कर देना है, तो आपके जितने भी यहाँ आईडी कार्ड्स हैं उन सबका डायमेंशन सेम हो जाएगा। अब इसके बाद एक फॉर्मेट हम इसमें क्रिएट करते हैं, तो बहुत ही सिंपल फॉर्मेट हम यहाँ पे बनाने वाले हैं एंड वो भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव होने वाला है। सबसे पहले हम यहाँ पे यूज करेंगे शेप का, और ये वाला शेप लिया हमने यहाँ पे, और इस तरीके से एक अपर फॉर्मेट हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। जितना टाइम दोगे आप डेकोरेशन में उतना ज्यादा आप इसे अच्छा बना पाओगे। हमने ये किया, करने के बाद सिंपली यहाँ पे शेप फिल में जाते हैं, इसका कलर हम ग्रीन रख लेते हैं, आउटलाइन इसके हम नो कर देते हैं। फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे एड टेक्स्ट पे जाएंगे और जाने के बाद इसके अंदर हम टेक्स्ट दे देते हैं, जैसे हमने यहाँ पे दे दिया Computer Gyan फैमिली, हमने ये डाल दिया, ठीक है। नीचे आते हैं और यहाँ पे हम इससे रिलेटेड कोई नरेशन दे देते हैं, तो हमने यहाँ डाल दिया द एजुकेशन पॉइंट, ठीक है, ये हमने लिखा। लिखने के बाद हम इस पूरे को सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद होम में जाना है, इसमें जो एक्स्ट्रा स्पेस आ रहा है इसको हम रिमूव करेंगे और यहाँ से भी कम कर देंगे। इसके बाद ऊपर वाला जो पोर्शन है उसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं क्योंकि ये टाइटल है, और बोल्ड कर देते हैं इस तरीके से। तो ये आ गया हमारा अपर पार्ट, ये हो गया। अब ये होने के बाद नीचे का भी फॉर्मेट ऐसे ही बना लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम इंसर्ट में जाएंगे और फिर एक शेप ले लेंगे रेक्टेंगल। तो ये हमने एक शेप लिया, कुछ इस तरीके से हम शेप ये ले लेते हैं यहाँ पे, और इसको थोड़ा सा हम यहाँ बड़ा कर देते हैं। अब ये करने के बाद एडिट शेप में जाओ और एडिट पॉइंट पे क्लिक करो। यहाँ पे इसको पकड़ा, इसको हम थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं इस तरह से। फिर हमने इसको सेलेक्ट किया, इस तरीके से एक डिजाइन इस पे क्रिएट करेंगे हम, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो इस तरीके से हमने एक डिजाइन यहाँ पे बना दिया। बनाने के बाद जो भी कलर आपको अच्छा लगता है वो कलर आप रख सकते हो। आउटलाइन मैं फिलहाल इसकी नो कर देता हूँ। और ये करने के बाद आपका यहाँ पे जो पोर्शन है प्रॉपर तरीके से रेडी हो जाएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन का कोई लोगो है, कोई इमेज है, तो वो आप कैसे ऐड करोगे? आप इंसर्ट में जाओ, पिक्चर पे क्लिक करो। जैसे ये मान लो कुछ लोगोज हैं, तो मैं यहाँ पे आईएसओ का ले लेता हूँ, ये लिया। रैप टेक्स्ट में जाएंगे, इसे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करेंगे ताकि इसे इजीली हम मूव कर सके। फिर इसको लाएंगे और जितने की हमें रिक्वायरमेंट है उस साइज में इसको हम एडजस्ट करेंगे और करने के बाद हम इसे यहाँ पे लगा लेंगे कुछ इस तरीके से। अब इसके बाद इसमें जो जो हमें पॉइंट्स चाहिए, जैसे कि नेम, डेजिग्नेशन, एम्प्लॉय कोड, वो सब हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो शेप को सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और ऐड टेक्स्ट पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं कुछ भी लिखूंगा, अभी कलर व्हाइट है तो आपको शो नहीं हो रहा होगा, तो इसका कलर हम ब्लैक कर देते हैं। और यहाँ पे इसका जो अलाइनमेंट है वो मैं कर देता हूँ लेफ्ट। और हमने यहाँ पे लिखा नेम इस तरीके से, ठीक है। और फिर हम नीचे आएंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे एम्प्लॉय कोड, कुछ इस तरह से। फिर नीचे आएँगे और यहाँ पे हम डाल देंगे डेजिग्नेशन, ये हमने किया और ये हमारे जो पोर्शन है वो यहाँ पे आ गया। अब इसको सेलेक्ट करेंगे, लाइन स्पेसिंग में जाएँगे और रिमूव स्पेस कर देंगे, जो भी एक्स्ट्रा स्पेस है वो यहाँ से हट जाएगा। फिर इसको नीचे ले आएँगे कुछ इस तरीके से, साइज इसका थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे जितने की हमें रिक्वायरमेंट है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो ये हो गया पोर्शन इसका रेडी। अब देखो एक आईडी कार्ड का फॉर्मेट बनाने में हमें कितना टाइम लगा। अगर मैं बोलूं जितने भी आईडी कार्ड्स आप बना रहे हो सब में अलग अलग बनाना पड़े तो हमें कितनी दिक्कत होगी। तो ये जो फॉर्मेट है वो हम एक ही बार में सब पे बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। कैसे? देखो सिंपल करना क्या है, आपको यहाँ पे जाना है मेलिंग टैब में, जाने के बाद स्टार्ट मेल मर्ज का ऑप्शन है, सिंपल आपको लेबल पे क्लिक करना है। बाय डिफॉल्ट इसमें one and half letter select होता है, इसी को रहने देना और ओके कर देना। ओके करोगे, जैसे ओके करोगे पेज हटेगा, दूसरा आ जाएगा। आपको सिंपल कंट्रोल जेड करना है, वापस आ जाओगे। इसके बाद जैसे ही आप अपडेट लेवल पे क्लिक करोगे वो फॉर्मेट नौ के नौ पे एक के बारे में अप्लाई हो जाएगा, जो कि आप देख पा रहे हो। मतलब मेहनत करी हमने सिर्फ एक पे और वो ऑटोमेटिकली सब पे अप्लाई हो गया। अब इसके बाद हमें फोटो भी लगानी है तो उसके लिए भी हमें यहाँ पे एक सेक्शन ऐड करना पड़ेगा। तो इसके लिए पहले जो हमारा कर्सर है वो हम यहाँ पे ले आते हैं और लाने के बाद यहाँ पे एंड बटन को प्रेस करना, तभी एंटर करना, तब आपका कर्सर नीचे आएगा। देखो यहाँ पे आ गया। इसके बाद हम जाएँगे इंसर्ट में और एक सिर्फ एक सिंगल सेल टेबल लेंगे। लेने के बाद इसको एक फ्रेम टाइप में आप यहाँ पे ऐसे रेडी कर लो। करने के बाद इसे थोड़ा सा आगे कर लो कुछ इस तरह से। अब ये किया, देखो करा मैंने एक ही पे और एक पे ही करने के बाद आपको सिंपल अपडेट लेवल पे क्लिक करना है, ऑटोमेटिकली सारे आईडी कार्ड का फॉर्मेट रेडी हो जाएगा। तो कुल मिला के देखो हमारा डेटा भी रेडी हो चुका है और हमारा फॉर्मेट भी रेडी हो चुका है। अब बस क्या करना है, डेटा को और फॉर्मेट को एक साथ ऐड करना है और हमारे आईडी कार्ड रेडी हो जाएँगे। अब ये करेंगे कैसे, देखो सबसे पहले जो लिस्ट आपने बनाई उस लिस्ट को हम इसमें ऐड करेंगे। तो मेलिंग टैब में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट रिसिपिएंट का, आपको इस पे जाना है और जो भी आपकी लिस्ट बनी हुई है उसके लिए यूज एन एग्जिस्टिंग लिस्ट पे क्लिक करना है। क्लिक किया, हमने कहाँ पे सेव किया था, लोकल डिस्क एफ में, यहाँ पे जाएँगे और माई डेटा वन के नाम से मैंने सेव किया था, ये रहा, मैंने कर दिया ओपन और मैंने किया ओके। अब जैसे मैं इसे क्लिक करूँगा ये सारे जो फील्ड्स हैं वो हाईलाइट हो जाएँगे, आप देख पा रहे हो। नेम के आगे हम नेम का सेक्शन डालेंगे, इंसर्ट मर्ज फील्ड आए, नेम कर दिया। एम्प्लॉय कोड के आगे हम फील्ड डाल देंगे एम्प्लॉय कोड का और फिर हम इसके आगे आएँगे, फिर इंसर्ट मर्ज फील्ड में गए, यहाँ पे कर दिया डेजिग्नेशन और यहाँ पे हमने कर दिया डेट ऑफ ज्वाइनिंग, ये आ गया। सिंपल अपडेट लेवल पे जैसे ही आप क्लिक करोगे सब पे एक ही बार में अप्लाई हो जाएगा जो जो आपने इस पे किया है। अब ये होने के बाद जो सबसे मेन टर्म है वो है इमेज ऐड करना। और मैं आपको बता दूं इमेज ऐड करने में बहुत दिक्कत होती है, इसीलिए कई लोग तो क्या करते हैं कि सारा फॉर्मेट शॉर्टकट में बना लेते हैं और इमेज अलग-अलग ऐड करते हैं, लेकिन फिर भी हम शॉर्टकट जान लेते हैं। जैसे आपको बेटर लगे, अगर बहुत ज्यादा है तब तो ये फॉर्मूला हमें यूज करना ही पड़ेगा, लेकिन अगर आपको पांच ही दस आईडीज बनानी है तो आप ये सिंगल फॉर्मेट यूज कर सकते हो। इमेज कॉपी किया, पेस्ट कर दिया, वो ज्यादा ईजी है। तो अगर आपके पास कम आईडी कार्ड्स है, अप्रोक्स टेन है, तो आप वो फॉर्मेट यूज करो, उसमें ज्यादा फायदा आपका।
दूसरा, हम यहाँ पे बात करते हैं इसकी। इसमें एक और दिक्कत आपको मिलेगी, वो दिक्कत ये है इमेज एडजस्टमेंट की। मतलब आपको इमेज एडजस्ट करने में काफी दिक्कत होगी। अब देखो होता क्या है, जब आप एक एक इमेज को स्कैन करोगे तो उसका साइज आप फिक्स रख लोगे कि इसका डायमेंशन हमने एक बाई एक का रख दिया, लेकिन अगर आप फोन से खींच रहे हो, क्रॉप कर रहे हो, तो उसका डायमेंशन हो सकता है थोड़ा ज्यादा हो, किसी का थोड़ा कम हो। तो वहां पे जब आप शॉर्टकट में इमेज एडजस्ट करते हो तो कोई इमेज बड़ी आ जाएगी, कोई इमेज छोटी आ जाएगी, तो ये दिक्कत आपको मिलेगी ही मिलेगी। तो देखो सिंपल, इसमें आपको ज्यादा दिक्कत नहीं हो तो उसके लिए मैं एक आपको शॉर्टकट बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जो टेबल की आउटलाइन है इसको हम यहाँ पे गायब करेंगे। तो यहाँ पे हमें जाना है बॉर्डर्स में और हमें कर देना नो बॉर्डर्स। सबसे पहला काम हमने ये किया, और ये करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है मेलिंग टैब में और अपडेट लेबल कर देना है। तो सबका ही जो वहां पे जो फ्रेम आ रहा था वो यहाँ पे गायब हो गया है। अभी भी देखो टेबल इसमें है ही, लेकिन जो आउटलाइनिंग थी वो गायब हो गई। अब हमें इमेज ऐड करनी है तो वो कैसे करेंगे, तो इसके लिए देखो यहाँ पे आपको कंट्रोल एफ नाइन प्रेस करना है। जब आप करोगे तो फॉर्मूला पुट ऑन करने के लिए आपको ऐसे करली ब्रैकेट्स मिल जाते हैं। अब इसके अंदर हमें लिखना क्या है, कैप्स में लिखेंगे हम इंक्लूड पिक्चर। क्या लिखेंगे, इंक्लूड पिक्चर। डबल कोट किया और सिंपल यहाँ इंसर्ट मर्ज फील्ड में गए और इमेज पे क्लिक कर दिया। जैसे आप क्लिक करोगे वो सब गायब हो जाएगा और फॉर्मूला आपका पुट ऑन हो गया है। सो कुल मिला के गाइस यहाँ पे सब कुछ हम कंप्लीट कर चुके हैं, लेकिन इसमें भी एक चीज और हमें करनी है, और ये चीज पहले अगर मैं आपको बताता तो शायद थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता। देखो सिंपली करना क्या है कि ये जो हमारा डेटा है इसको हमें यहाँ पे कट कर लेना है, क्योंकि ये शेप के अंदर है तो ये प्रॉपर एक्शन सबके लिए अलग अलग अप्लाई नहीं करेगा, ज्यादा पॉसिबिलिटी है। तो हमें यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले तो हमने इसको कट कर लिया। इसके बाद ये जो शेप है इसको हम बिहाइंड टेक्स्ट करेंगे। तो फॉर्मेट में जाओ और इसको बिहाइंड टेक्स्ट कर दो, मतलब ये सिर्फ क्या हो जाए, एक फॉर्मेट का पार्ट बन जाए। तो हम इसे बिहाइंड कर देंगे और बिहाइंड करने के बाद आप इसे सेलेक्ट नहीं कर पाओगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इसके बाद जो आपका एक कर्सर है, आप ये कर्सर देख रहे हो, ये कर्सर आपको यहाँ पे पेस्ट ऑन करना है, इस तरीके से डेटा को पेस्ट करना है। अब ये शेप के अंदर नहीं है, शेप के ऊपर है। अब देखो यहाँ पे बेनिफिट क्या है, अभी मैंने इसको अपडेट लेबल नहीं किया है। अगर मैं आपको यहाँ पे प्रीव्यू शो करूँ तो इसमें देखो नाम राजेश आ रहा है जो कि पहला डेटा है, लेकिन बाकी सब में क्या आ रहा है, पूनम आ रहा है। तो ये किस लिए, क्योंकि ये शेप के अंदर है, तो ये एक लेआउट की तरह वर्क कर रहा है, एक ऑब्जेक्ट की तरह, टेक्स्ट की तरह नहीं। और जैसे मैं अपडेट लेबल्स करूंगा आप देखोगे यहाँ पे सबका डेटा यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो ये चीज ध्यान रखना है कि हम जो भी यहाँ पे डेटा लिख रहे हैं, जो हम चाह रहे हैं चेंज होगा, वो हमें क्या करना है, शेप के ऊपर डालना है, शेप के अंदर नहीं। शेप के अंदर पहले हमने इसीलिए डाला क्योंकि बाद में इतना सब कुछ होता आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, सिंपल हमने इसको कट किया, शेप को बिहाइंड टेक्स्ट कर दिया फॉर्मेट की तरह और इसे ऊपर चिपका दिया, मतलब पेस्ट कर दिया, ये जो हमारा कर्सर है इसके आधार पे। और इसके बाद सिंपली हमारा जो इंक्लूड पिक्चर्स का है वो हम यहाँ पे डाल ही चुके हैं। तो ये करने के बाद बस आपको फिनिश एंड मर्ज पे जाना है, एडिट इंडिविजुअल पे क्लिक करना है और यहाँ पे फ्रॉम वन टू नाइन, मतलब टोटल नौ आईडी कार्ड हम बना रहे हैं तो वन टू नाइन करेंगे। ऑल हम इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि कई बार ये ब्लैंक स्पेस ले लेता है, तो आपको बनाने नौ है और वहां पे बन जाएंगे अठारह, तो वो काम हमें नहीं करना, इसीलिए हम यहाँ पे फ्रॉम वन टू नाइन कर देंगे। ये किया और ओके करेंगे।
जैसे आप ओके करोगे, यहाँ पे देखो ये पेज चेंज हो गया है, पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन ऊपर देखोगे तो पेज चेंज हो गया है। और यहाँ पे कंट्रोल ए करना है और इमेज लाने के लिए हमें क्या करना है, सिर्फ़ F9 की प्रेस करना है। जैसे आप करोगे देखो सबकी इमेजेस आ गई है, लेकिन इन इमेजेस का साइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है। जैसे कि मैंने बताया था हर इमेज का जो डायमेंशन है वो आपको सेट करना पड़ता है, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, हमें बस इस इमेजेस को सेलेक्ट करना है इस तरीके से और यहाँ पे जाना है फॉर्मेट वाले ऑप्शन में और यहाँ पे सिर्फ़ डाल देंगे हम 0.8 इस तरीके से और यहाँ पे भी डाला 0.8, बस इतना ही किया। ये देखो रेडी हो गया। सेम यही चीज हमें करना है इसमें 0.8 और यहाँ पे भी हमने कर दिया 0.8 और प्रॉपर तरीके से ये भी यहाँ पे एडजस्ट हो गया। यही चीज हमें इसके साथ करनी है, इस इमेज को सेलेक्ट किया, 0.8 किया और यहाँ पे भी 0.8 कर दिया। जैसे ही आप इतना काम करोगे आप देखोगे आपकी आईडी कार्ड प्रॉपर एडजस्ट हो जाएगी। यही चीज हमें इसके साथ भी करनी है। तो ये छोटा सा काम आपको करना पड़ेगा अगर आपने इमेज का साइज या डायमेंशन पहले से फिक्स नहीं किया हुआ है तो। तो अगर आपने पहले से इसका डायमेंशन सेट किया हुआ है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, और नहीं किया है तो इस तरीके से इमेज का साइज अलग-अलग होगा तो आपको ये वाला इशू आ सकता है। इस तरीके से आप देखोगे कि सबके लिए एक इंडिविजुअल आईडी कार्ड यहाँ पे सेट हो गया है। जितना टाइम आप एडिटिंग में दोगे उतना अच्छा बना सकते हो। जैसे अगर मैं इसे नाम वगैरह की बात करूँ, भी काफी यहाँ पे कंजेस्टेड फॉर्म में आ रखा है, अगर हम इसमें ध्यान देते तो हम इसमें स्पेस दे सकते थे इस तरीके से। तो वो टोटली आप पे डिपेंड करता है, जितना आप इसमें टाइम दोगे, जितना अच्छे से आप डिजाइनिंग पोर्शन रखोगे, उतना अच्छा आईडी कार्ड आप क्रिएट कर पाओगे। सो आई होप कि ये टर्म आपको क्लियर हो गई होगी कि अगर excel में आपका डेटा है और उस डेटा के बिहाफ पे ना सिर्फ आईडी कार्ड बल्कि सर्टिफिकेट हो गया, कोई लेटर हेड हो गया, कोई फॉर्मेट आप दे रहे हो सारे एम्प्लॉयज को उनके नाम या एड्रेस के थ्रू, तो सारा डेटा आप वहां पे बना सकते हो और उस डेटा को मेलिंग टैब यानी कि मेल मर्ज के थ्रू आप आसानी से सारे डेटा के थ्रू एक फॉर्मेट रेडी कर सकते हो। सो आई होप कि गाइज आज की जो वीडियो है ऑटोमेटिक आईडी कार्ड पे ये आपको पसंद आई होगी और ये जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। इसी के साथ ही वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपके लिए एक ग्रेट न्यूज लाया हूँ कि अगर आप excel का कोर्स करना चाहते हैं जॉब लेवल बेसिस पे तो वो पूरा कोर्स मैंने धुरीना ऐप पे लॉन्च कर दिया है। धुरीना एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज कर सकते हैं। उसी तरीके से जो मेरा excel का पूरा कोर्स है जॉब लेवल पे वो मैंने वहां पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं तो धुरीना ऐप पे जाइए और वहां से इस कोर्स को ग्रैब कीजिए। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही एक कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.